आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बंगाल की बहुत ही फेमस और ट्रेडिशनल रेसिपी hilsa fish curry की रेसिपी। और बंगाल में इसको इलिश माछ कहते हैं। तो चलिए देर नहीं करते और सिंपल सी रेसिपी देख लेते हैं। तो मेरे पास है यहाँ पर ये एक किलो हिलसा फ़िश। अब यहाँ पर इसके जो हिलसा के पीसेस हैं इसको लेंगे और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल, नमक और उसके बाद हल्दी डाल करके सारा अच्छे से हमें मछली को कोट करना है। अच्छे से लगाने के बाद तब तक लगा के छोड़ दीजिए जब तक आप मसाला तैयार कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। और इसके साथ यहाँ पर इसका जो माथा है और जो इसका पीछे वाला हिस्सा है उसको भी आप हल्दी लगा करके रख दीजिएगा।
तो ये सब तैयार हो गया। चलिए अब बनाते हैं मसाला इसके लिए। बस मिक्सी का जार लेना है और उसके अंदर हमने डाल देनी है ये सरसों, पीली या काली जो भी सरसों आपके पास है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए 50 ग्राम सरसों, पाँच से छः हरी मिर्च या आप अपने स्वाद के हिसाब से भी रख सकते हैं। इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसके बाद इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बना लेंगे। अब आपको यहाँ पर इसका एक बढ़िया सा पेस्ट बनाना है। तो पेस्ट हमारा कुछ इस तरह का तैयार हो चुका है। जितना बारीक आप पीस सकते हैं पीसिएगा उसको। और उसके बाद इसको हमें छानना है। छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो मोटा मोटा दाना जो आता है ना सरसों का वो ज़्यादा अच्छा नहीं लगेगा। और जो जार में बचा हुआ है उसमें भी पानी डाल करके बढ़िया सा छान लेंगे। और जो बाद में ये सरसों बची हुई है ना इसको आप किसी भी तड़के वड़के में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये मसाला भी तैयार हो गया। चलिए अब मछली बना लेते हैं।
अब कढ़ाई में डालेंगे हम सरसों का तेल और यहाँ पर तेल को आपको अच्छे से पकाना है। उसके बाद मैं इसमें थोड़े से मेथी के दाने डाल रही हूँ। उसके बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच हल्दी और आपके अपने स्वाद के हिसाब से लाल मिर्च पाउडर।
अब मसाले में डालेंगे थोड़ा सा पानी और उसके बाद मसाले को थोड़ी देर भूनेंगे। जब मसाले से तेल अलग हो जाए तो उसके बाद जो मछली के पीसेस हैं वो इस तरह से रखने हैं। और उसके बाद जो हमने यहाँ पर सरसों का पेस्ट बनाया था बस उसको हमें ऊपर से डाल देना है। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे, लंबी कटी हरी मिर्चें डालेंगे चार से पाँच। उसके बाद थोड़ा सा मिक्स करेंगे और ढक करके धीरे गैस पे इसे बनने देंगे। ग्रेवी जितनी आपको पसंद है उतना रखेगा। दस से बारह मिनट लगते हैं इसको बनने में और बहुत ज़्यादा इसको मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, ओवर कुक मत करिएगा, बहुत जल्दी बन जाती है मछली। तो देखा थी ना कितनी सिंपल सी ये रेसिपी। तो जब भी आपको हिलसा फ़िश मिले तो इस तरह से बनाइए। बहुत ही सिंपल से मसाले हैं, बहुत ज़्यादा मसाले इसमें डाले नहीं जाते। और जब बन जाए तो उसके बाद आप चावल के साथ, रोटी के साथ, किसी भी चीज़ के साथ एंजॉय कर सकते हैं। ग्रेवी जितनी आपको पसंद है उतना रखिए, नहीं पसंद है मत रखिए, पर इंजॉय ज़रूर कीजिए, बनाइए। और मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।